Hello everyone, welcome again to London, देतीमन, तो आज हम करेंगी राजिस्थान के प्रमुक महल, तो देखिए लास्ट वीडियो हमने दुर्गों के बारे में पढ़ा, मंदिर के बारे में पढ़ा, तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, और यदि आप लोग वीडियो को बहुत देख रहे हैं, और उसके बाद आप नोट्स उठाकर खुद उसको पढ़ रहे हैं, तो आपको चीजें बहुत जल्दी याद हो जाएंगी, क्योंकि एक बार चीजों को यदि सुन लिया जाता है, और वही चीजें जो हैं, वो लिखावट में हमें सामने मिल जाती हैं, और हम खुद उसको पढ़ते हैं, तो वही चीज हमें बहुत जल्दी याद होती हैं, तो इस चीज को आप मानिये, जो भी वीडियो आप सुनते हैं, उसको आप नोट्स में भी पढ़िये, जिससे कि वो आपको ऐसे लगेंगे कि आपने ही ये लिखे हैं, ठीक है, तो बहुत ह कि मेहनत से ये नोट्स जो हैं वो आप लोगों तक पहुँच रहे हैं, इसका फायदा उठाना है, नोट्स जो हैं रखने नहीं है, ऐसा नहीं सोचना है कि बाद में कड़ लेंगे, जो ऐसा सोचते हैं तो उनका काम जो है वो सही नहीं रहता है, और चीजें इखटी हो जाती हैं, तो परेशानी होती है कौन से चीज पहले पढ़ें, कौन सी बाद में पढ़ें तो चलिए राजिस्थान के प्रमुक महलों के बारे में पढ़ते हैं चोटे चोटे कमरे होते थे और उनके चोटे कमरों के चोटे दरवाजे होते थे, खिड़कियां ये लोग नहीं बनाते थे, ठीके और जैसे गाओं में आंगन टाइप में होता है, ऐसे ही ये लोग आंगन बना कर जो है उन कमरों को उनसे जोड़ दिया करते थे, तो इस तो क्या होगा कि वहाँ पर पैसा जो है वो लगाया जाएगा तो इसी तरीके से महल जो छोटे होते थे वो अब बड़े बनने लगे बहुत अच्छे तरीके से उनको सजाया जाने लगा और जब राजबू शाष्कों का दिल्ली सल्तनत के शाष्कों से संपर्क होता है मुग कि जो मुगल थे उनके जो महल होते थे किस तरीके होते थे उनके जो महल होते थे उनमें महराव, गुमबज, बेल बूटे, संग्मरमर का प्रियोग, भाग बगीचे, पबारे ये सब वो लोग वहाँ पर बनवाते थे तो ऐसे ही यहां राजबू शाष्कों ने भी बनवा यह पूछा जाता है कि कौन सा महल जो है, किस जिले में है, किसने बनवाया था और उसकी या एक दो विसेस्ता जो है, जो की बहुत important रहती है, वो चीज याद रखनी है, ठीक है, विजे मंदिर पैलेस, यह कहां है, अलवर जिले में है, और यह है विजे सागर जील के किनार यह ही बना हुआ है, एक जहाज की आकरती में यह निर्मित है, और इसका निर्मान खुद महाराजा जै सिंग ने 1918 इस्वी में करवाया था, तो विजे मंदिर महल जो है, वो राजिस्थान में अलवर से लगबग 10 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है, और पास में ही साही न निवास भी है, और इस्थापत्य कला सौंदरे के लिए ये पैलेस जो है, वो जाना जाता है, इसमें लगबग 105-106 जो है, वो कमरे बने हुए हैं और जो बाहर की तरफ जो है, एक बहुत बड़ा खुबसूरत सा बगीचा भी बना हुआ है, विजे सागर जील के किनारे ज एक और पैलेस है, अलवर में ही, अलवर का लेक पैलेस जिसे बोलते हैं, या जिसे सिली सेड महल भी बोलते हैं, और सिली सेड जील के किनारे जील की तल हटी में सेड माता का मंदिर होने पर इस जील का नाम जो है, सिली सेड जील रखा गया, तो देखिए, ये जो, ये समझ यह क्या है सिल्ली सेड जील है ठीक है और यह जील जो है इसका नाम सिल्ली सेड क्यों पड़ा तो यहां इसकी तल हटी में सेड माता का मंदिर है तो सेड माता का मंदिर होने पर जील का नाम जो है वो सिल्ली सेड रखा गया एक तो यह बात हो गई ठीक है दूसरी सिल्ली सेड जील जो है इसी के पास में ही सिली सेड महल जो है वो बना हुआ है और परेटक जो है वो भारी मातरा में यहां पर आते हैं इस महल को देखने और इस सिली सेड जील को देखने के लिए इस जील का निर्मान जो है महाराजब विने सिंग ने अपनी रानी शीला के लिए करवाया तो ये अलवर का लेक पैलेस है और सिली सेट जील के किनारे बना हुआ है जील की तल हटी में सेड माता का मंदिर होने पर इस जील का नाम सिली से रखा गया निर्मान किस ने करवाया विने सिंग ने करवाया अपनी रानी शीला के लिए तीसरा जो महल है सावन भादो महल यह कहां है शहबाद दुर्ग बारा जिले में है एक और सावन भादो सिंग दिया है यह स्थान है अचल गड़ दुर्ग सिरोही में याद रखेंगे महाना कुमभा और उदा की पत्थर की मूर्थी बनी हुई है इस इस्थान पर तो महल अलग है सावन भादो महल और सावन भादो जो इस्थान है वह अलग है यह सिरोही में है और महल कहां है बारा जिले में है तो एक्जाम में आपके यही पूचा जाएगा विजय मंदिर पैलेस कहां है अलवर जिले में हैं किसने बनवाया महाराजा जैसिंग ने याद रखेंगे विजय सागर जील के ही किनारे और अलवर का जो लेक पैलेस है वह सिली सेट जील के किनारे हैं किसने बनवाया महाराजा विने सिंग ने बनवाया ठीक है तीसरा हमने क्या पढ़ा कि सावन भादो म महल कहां हैं साहबाद दुर्ग बारा में हैं तो यह तीन महल जो है वो आपको अभी ही याद हो गए होंगे नेक्स्ट देखिए four नंबर पर महल है एक थंबया महल और यह महल डुंगरपुर जिले में है अभी हम आगे एक और महल देखेंगे एक थंबा महल ठीक है और वो महल मंधोर जोतपुर में है तो ये जो एक थम्भिया महल है यह डुंगरपुर में है और यह मूल्त है तीन मंजिला शिव मंदिर है इसका निर्मान जो है वो शिवनात सिंग ने करवाया था शिव ज्यानिश्वर विद्धाले के रूप में और यह गैब सागरचील के किनारे है, तो तीन पॉइंट याद रखेंगे, एक थंब्या महल जुंगरपुर में है, शिवनात सींग् ने बनवाया और गैब सागरचील के किनारे है, वहीं पर एक और जो महल है जिसका नाम है एक थंबा महल जिसे हम प्रहरी मीनार भी कहते हैं जो की मंडोर में यानि जोदबूर में है और यह एक खंबे पर निर्मित है ठीक है और इसका निर्मान महाराजा अजी सिंग ने करवाया था तो याद कैसे रखेंगे एक थंबिया और एक थंबा महल को हम भूल सकते हैं एक्जाम में तो इस तरीके से याद रह जाएगा कि थंबिया जो है उसमें कितने शब्द हैं उसमें देखिए चार शब्द हैं ठीक है और डूंगरपुर जो है उसमें पांच शब्द हैं यानि क चार और पांच शब्द हैं वहीं पर थंबा और मंडौर इसमें तीन तीन शब्द हैं तो छोटे के साथ जो है वो छोटा ठीक है और थंबिया और डूंगरपुर बड़े के साथ में बड़ा ऐसे थोड़ा सा याद रख पाएंगे आप लोग एक्जाम में यदि आप भूल ठीक है थंबा जो है वह चोटा है शब्द तो मंडौर भी चोटा है साथ में ही हैं और थंबिया जो है बड़ा है तो डूंगरपुर भी बड़ा अनेक्स्ट वह है बी जोलाई के महल जोतपुर जिले में है और इसका महाराजा तकत सिंग ने करवाया था यह महाराजा तकत सिंग कौन है जो की 1857 की क्रांती में किस के साथ थे अंग्रेजों के साथ थे और मारवाड के शाशक थे महाराण तकत सिंग जो है वो मारवाड के शाशक थे ठीक है और कुसाल सिंग की जो सैना होती है उसके साथ जो है जुद भी होता है जब हमने 1857 की क्रांती को पढ़ा था तो इन्हीं राजा ने करवाया था बीजो लाई के महल का निर्मान क्यों करवाया था इन्हों ने शिकार ग्रह के लिए इस महल का निर्मान करवाया था तो एक्जामें पूछा जा सकता है कि महाराजा जो तक्त सिंग ह इन्होंने बीजो लाई के महल का निर्मान जो है क्यों करवाया था तो शिकार ग्रह के लिए करवाया था राई का बाग पैलेस जोदपुर जिले में है राई का बाग पैलेस इसका निर्मान हाडी रानी जस्वंत देने करवाया था तो ये वही हाडी रानी है जिनके पती थे जस्वंत सिंग, 1883 इस्वी में महरसी दयानन सरस्वती ने यहीं उपदेश दिया था, राई का बाग पैलिस में, और इसे समय जो महराजा थे वह है जस्वंत सिंग सेकिंड थे, अब यहाँ पर एक्जामिनर आपको कन्क्यूज कर स लगता है, इंपोर्टेंट हैं यह दोनों ही लाइन है, ऐसे पूछ सकता है कि राई का बाग पैलिस जो है, यहाँ पर महरसी दयानन सरस्वती ने 1883 इस्वी में उपदेश दिया था, तो उस समय महराजा कौन थे, तो याद रहेगा आपको कि राई का बाग पैलिस जो है, इसने करवाया था, महराजा जस्वन सींग की जो रानी थी, हाडी रानी जस्वन देने, ठीक है, तो यहाँ पर यह जस्वन सींग प्रथम है, तो यह ना करके आपको क्या करना है आंसर, महराजा जस्वन सींग सेकिंड, इनके समय में दयानन सरसुती यहाँ आते हैं, और य इसका निर्मान महाराजा उमेद सींग ने करवाया था तो निर्मान कारी जो हैं याद रहेंगे निर्मान करता उमेद सींग है उमेद भवन पैलेस के इन्हों ने इसका निर्मान अकाल रहत कारे के लिए करवाया था तो 1928 से प्रारम होता है और 1940 तक इसका निर्मान किया जा बिल्कुल जैसे की ताज महल है आगरा का जो ताज महल है इसी तरीके से दिखाई देता है उमेद भवन पैलेस तो विस्व का सबसे बड़ा आवाशिय महल है कौन सा उमेद भवन पैलेस याद रखेंगे इस लाइन को पूछा जा सकता है विस्व का सबसे बड़ा आवाशिय महल जो है कहाँ पर है जोदपूर में है इसे चीटर प्रेश भी कहते हैं चीटर के पथर जोदपूरी लाल पत्थरों से ये निर्मित है इसी वज़े से चीटर पैलिस कहा जाता है यहां पर घडियों का संग्राले भी है ठीक है तो देखिए जो भी पॉइंट आपके एक्जाम में आने वाले हैं बस मैंने यहां गेवल वही लिखे हैं कुछ भी एक्स्टा नहीं लिखा है ताकि आपको परेशानी ना हो ठीक है तो इनको बिल्कुल एक एक लाइन जो है वो सभी आपको लर्ण करनी है नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट जो भवन है वह है अजीत भवन पैलिस ये भी जोदपूर में हैं तो जोदपूर के महल हमने देखे एक थमबा महल बीजो लाई का महल राई का बाग पैलिस उमेद भवन पैलिस और अजीत भवन पैलिस कहां पर है जोदपूर में तो साथ म ही याद रखिए एक थंबा महल बीजो लाई का महल राई का बाग पैलिस उमेद भवन पैलिस और अजीद भवन पैलिस सभी कहां पर है जोदपूर में है इसका निर्मान जो है वो मारवाड के प्रधान मंतरी अजीज सिंग ने महाराजा हनुमंत के लिए करवाया याद रख हनुमंत के लिए करवाया था देश का पहला हैरिटेज होटल है अजीद भवन पैलिस याद रखेंगे कि हमने अभी क्या पड़ा था विस्व का सबसे बड़ा आवासिय महल कौन सा है उमेद भवन पैलिस वहीं पर देश का पहला हैरिटेज होटल कहां पर है जोदपूर मे है कौन सा अजीद भवन पैले से तो नेक्स्ट देखिए बादल महल अब देखिए कहीं के भी हम दुर्ग पढ़ते हैं तो वहां हम पढ़ते हैं कि यहां पर बादल महल बना हुआ है तो कई दुर्गों में आपको बादल महल मिलेगा यहां पर कुंबलगर दुर्ग में जो बादल महल बना हुआ है इसी महल में 9 May 1540 को महारण प्रताप का जन्म हुआ था और ये चीज आपको पता भी है कई बार मैंने आपको बताई भी है दूस्रा जो बादल महल है यह है कहाँ पर बीका नेर का जो जूना गड़ है इसमें बना हुआ है और जूना गड़ को हम बीका नेर दुर्ग के नाम से भी जानते हैं जमीन का जेवर के नाम से भी जानते हैं तो क्यों इस गड़ को जमीन का जेवर कहा जाता है इसके लिए को क्यों कहा जाता है क्योंकि इसके जो ब नागोर दुर्ग में है नागोर में ठीक है और यह कलातमक बादल महल कहा जाता है नागोर का याद रखेंगे नागोर दुर्ग में जो बादल महल है उसे कलातमक बादल महल कहते हैं बादल महल जो की सोनार दुर्ग में है सोनार गड़ कहा है जैसल मेर जिले में है और इसमें जो बादल महल बना हुआ है यह राजिस्थान का सबसे उंचा भव्य महल है तो याद रखेंगे कि सोनार दुर्ग में जो बादल महल है वह राजिस्थान का सबसे उंचा भव्य महल है और इसका निर्मान जो है सिलावटोनी करवाया था और उसके बाद इस महल को वैरी साल को भी भेंट कर दिया था, अठारा सो तीसी स्वी में, चीके, तो हमने जो हैं, अभी तक कितने बादल महल पढ़े हैं, चार बादल महल, एक कुंबलगड में पढ़ा, जो कि महाना प्रताप का जन्म होता है, दूसरा हमने बादल महल पढ़ा, जूनागड का, जहां सोने चांद के काम के लिए प्रसिद्ध है तीसरा हमने नागोर दुर्ग में जो बादल महल है उसके बारे में पढ़ा कलाकारी के लिए प्रसिद्ध है और जैसल मेर का जो सोनार दुर्ग है सोनार गड़ उसमें जो बादल महल है वह है राजिस्तान का सबसे उंचा भव्य महल है ठीक है तो ये चीज आप याद रखेंगे, अगला देखिए हवा महल, important है कई बार यहां से question जो है वो आया हुआ है, कई बार वास्तुकार का नाम पूछ लिया गया है, तो कई बार जो है, डेड़ पूछ ली गई है कि हवा महल का निर्मान जो है किस सन को हुआ, हवा महल कहां है, जैपूर में है, देखा होगा सभी ने, इसका निर्मान जो है 1799 इस्वी में सवाई प्रताप सींग ने अपनी रानियों को गन गोर की सवारी दिखाने के लिए इस्वी में हवा महल का निमान करवाया था, डेट जो है वह भी एक्जाम में आ चुकी है, हवा महल के वास्तुकार हैं लाल चन, उस्ता और यह लाल पत्थरों से निर्मित है, अब देखिए हवा महल के बारे में तो कई बार बहुत सारे कुशन आये हुए हैं, किस से निर् ये भी आ चुका है नीचे से उपर क्रम से इसमें पांच मंदिर बने हुए हैं जो पांच मंजिला है तो उसमें नीचे से लेकर उपर तक जब हम जाते हैं तो इसमें पांच मंदिर हैं जिसमें सरद मंदिर सबसे नीचे है उसके बाद जो है रतन मंदिर है दूसरी मंजिल प इसकी जो आकृति है वह है कृष्ण के मुकुट के समान है, जैसा कि आप देख रहे हैं मुझसे इसी तरीके से ये बना, तो मैंने इसे बनाने की कोशिश की, कि डाइग्रम जो है वह आप लोगों की एक्जाम में थोड़ा सा माइंड में आ जाएगा, कि कृष्ण के है याद रखेंगे हवा महल ठीक है पिरामिडा नुकार भी है ठीक है नेक्स्ट देखिए ये तो था जैपुर का हवा महल एक और हवा महल है जो की खेतड़ी जुनजुनू में है इसे सेखावटी का हवा महल कहते हैं तो अगर एक्जाम में आता है सेखावटी का हवा महल जो इसे कहते हैं, राजिस्थान का दूसरा हवा महल कहते हैं, पहला हवा महल कौन सा है, प्रताप सींग के द्वारा बनाया गया जैपुर का हवा महल, राजिस्थान का मिनी हवा महल इसे कहते हैं, क्योंकि यह उससे चोटा है, और महाराजा भूपाल सींग ने ग्रीश्मकाल में विश्राम ग्रहे के रूप में इसका निर्मान करवाया था गृष्मकाल में यहाँ पर विश्राम कर सकें क्योंकि हवा महल होता ही ऐसा है कि यहाँ हवा जो है उसका आवागमन अच्छे से हो तो यहाँ पर भूपाल सिंग ने गृष्मकाल में विश्राम ग्रहे के रूप में इसका निर्मान करवाया था तो आपने अभी तक एक ही हवा महल के बारे में पड़ा होगा तो चलिए अब हम तीसरे हवा महल के बारे में जानते हैं एक हमने जैपूर में देखा जो की जैपूर में किसने बनवाया सवाई प्रताप सिंग ने दूसरा हवा महल जो है वह कहां पर है खेचडी जुनजुनू में इसका निर्मान जो है वह किसने करवाया था तो इसका निर्मान करवाया था भूपाल सिंग ने और तीसरा जो हवा महल है यह है कोटा में इसका निर्मान महाराव राम सिंग सेकंड ने करवाया था तो एक्जाम में यदि आता है राम सिंग सेकंड ने कौन से हवा महल का निर्मान करवाया था तो याद रखेंगे कोटा में जो हवा महल है उसका निर्मान करवाते हैं राम सिंग सेकंड तो चलिए आज का वीडियो जो है यहीं पर समाप्त करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट महल के बारे में पढ़ेंगे, तो तब तक आप इनको करिएगा रिवाइज, थेंक यू,